Welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक बड़े केक के डिज़ाइन के साथ। और आज वाला जो केक है साढ़े तीन किलो का हम केक बना रहे हैं। बहुत ज़्यादा हाइटेड नहीं बनाना है ज़्यादा और बहुत कम हाइटेड नहीं बनाना है। तो सारी मेजरमेंट जो भी है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी आप केक की क्वांटिटी अगर देख रहे हो काफ़ी है, उसके हिसाब से हमने सारी चीज़ें बनाई। साढ़े तीन किलो का हमारा केक है। और आज वाले केक को बनाने में मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई है। मुझे ट्वेल्थ जुलाई को केक का ऑर्डर मिला था और अर्जेंट मिला था। मैं मार्केट में थी, मुझे साढ़े ग्यारह, बारह बजे कुछ इस तरीके से क्लाइंट का मुझे कॉल आया था और ये काफ़ी दूर से थे। तो किसी ने नंबर दिया था इनको मेरा, तो इन्होंने कहा था कि आज मेरी खुद के रिसेप्शन है और मुझे केक चाहिए। पहले तो मैंने मना किया, फिर जब इन्होंने क्वांटिटी कहा कि बड़ी है प्लीज़ आप बना दो, इतना अर्जेंट कोई और बेकरी में भी नहीं बना के देगा। एंड मुझे मेरे जो भी फ्रेंड हैं जिनका आप वो आपके परमानेंट क्लाइंट है और उन वो भी आपका मतलब जितने भी केक्स हैं आपसे बड़े केक्स लेते हैं हमेशा, तो मैं पहचान गई। तो मैंने फिर मना नहीं किया, लेकिन मैंने उनको कहा कि आप बारह बजे मुझे दे रहे हो, अभी मैं मार्केट में हूँ तो अभी मैं घर जाऊँगी, घर जाके फिर बेक करूँगी, क्वांटिटी आपकी ज़्यादा है तो आप मुझे थोड़ा टाइम दीजिए। तो उन्होंने कहा आप सात साढ़े सात बजे हमें दे देना, मैं खुद आ जाऊँगा लेने के लिए। मैंने कहा ठीक है, क्योंकि होम डिलीवरी मैं कर भी नहीं पाऊँगी तो आपको खुद ही आना पड़ेगा। तो सारी चीज़ें डन हो गई। और जब मैं मार्केट गई थी ना तो मैं बेकरी का ही प्रोडक्ट लेने गई थी। तो बेकरी का जो भी प्रोडक्ट मैं जैसे क्रीम वगैरह हुई तो वो मैं लोकल मार्केट शॉप से ही लेती हूँ। और तब मैं मार्केट में ही थी तो सारा सामान मैं ले रही थी और बिलिंग कर रही थी। तो बाकी बातें भी आप सबके साथ कर रही हूँ और आप देखते जाओ, जैसे हम ठंडा करके केक को डीमोल्ड करते हैं और कटिंग करते हैं वैसे ही हम करेंगे। तो यहाँ पे जो ये क्रीम है ना, मैंने इसे फोर्टी मिनट से ऊपर जो ऑटोमेटिक मेरे पास मशीन है उसी में मैंने इसे विप्ड किया है, अगारो की जो मैं यूज़ करती हूँ। लेकिन सीरियसली फ्रेंड्स, ये वाली जो क्रीम है ना, आप कभी मत यूज़ करना। मुझे जो शॉप की जो भी थी कस्टमर, उन्होंने मुझे कहा था कि मैम आप बहुत टाइम से हमसे लेते हो, आप एक बार ये वाला ब्रांड जो है यूज़ करके देखो, क्रीम का काफ़ी अच्छा है। तो मैंने उनको कहा कि मैं सारे ब्रांड यूज़ कर चुकी हूँ बट ये कभी मैंने किया नहीं है। तो उसने कहा कि ये मार्केट में नया आया है, आप एक बार यूज़ करके देखो, मेरे बोलने पे बहुत अच्छा है। और जो आप ट्रॉपिकल की क्रीम लेते हो वो 170 की है और ये वाली आपकी 150 की है, तो ट्वेंटी रुपीज़ ईच पैकेट में आपके पड़ेंगे कम। और जो है आप इस बार एक एक बार इसको लेके देखिए, बहुत सारे जो कस्टमर्स हैं ना हमारे, उनका रिव्यू बहुत अच्छा है इस क्रीम से रिलेटेड। और मैं हमेशा एक पेटी करके ऐसी क्रीम जो है ना उठा लेती हूँ, तो एक पेटी में मेरे बारह पीसेज ऐसे कुछ होते हैं। तो मैंने कहा कि ठीक है कोई बात नहीं, आप मुझे टेन पीसेस दे दो, दो रहने दो। तो उन्होंने कहा कि ठीक है। तो मैं ना पूरे के पूरे दस पीसेज ले आई, फ्रिज में भी रख दिए। और जब फ्रिज में रख दिए सारा सामान, सारी क्रीम वगैरह, उसके बाद मैंने फटाफट baking स्टार्ट की, सारी baking की। और इस क्रीम को मुझे 40 मिनट से ऊपर हो गया फ्रेंड्स, मैंने डेढ़ KG पूरी क्रीम को विप्ड किया, लेकिन ये क्रीम ही नहीं विप्ड हो रही थी। इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखा रही हूँ। फिर भी मैं कोशिश कर रही थी कि इस क्रीम को मैं स्टेबल कर पाऊँ, चलो लेयरिंग हो जाए, बट लेयरिंग पे लेयरिंग इसकी मैं करी थी ना, तीन लेयरिंग कर चुकी थी, लेकिन फिर भी ये जो क्रीम थी ना ये स्लिप होते जा रही थी और मुझे बहुत ही ज़्यादा ख़राब लग रहा और मेरे पास टाइम नहीं था, क्योंकि ये सारी चीज़ें करते ही मुझे साढ़े चार पौने पाँच तो साढ़े चार तो हो ही गए थे सारी क्रीम को असेंबल करते हुए, लेकिन ये एकदम अच्छे से असेंबल नहीं हो रही थी।
मैं क्रीम लगा रही थी ना, पूरी लेयर्स जो थे एकदम बिगड़ रही थी मतलब लेयर्स पे लेयर्स ना स्लिप होते जा रही थी और ये पूरा केक गिरने वाला था। फिर मेरी मम्मी ने कहा कि तुम ज़्यादा ट्राई मत करो, जितनी लेयर्स उसे रहने दो। उसके बाद जो इतनी लेयर्स को ही मैंने फ्रिज में रख दिया सेट होने के लिए। फिर मैंने जो शॉप वाली थी उसको कॉल किया, फिर मैंने उसकी अच्छे से क्लास भी ली और उसे मैंने कहा भी कि आपने मुझे ये प्रोडक्ट दिया, आपके बोलने पे मैंने लिया है, लेकिन ये एकदम सही नहीं है। मैं हमेशा ट्रॉपिकल लेके जाती हूँ, डिलाइट, क्रीम बेल सारी चीज़ें लेके जाती हूँ, पर कभी ऐसे नहीं हुआ, लेकिन ये क्रीम बिल्कुल ख़राब है। तो उन्होंने कहा कि कोई बात नहीं, आप मुझे चेंज करवा दो। तो कंसिस्टेंसी देखिए, ये देखिए, ये फोर्टी मिनट्स करने के बाद भी ये कंसिस्टेंसी, नहीं तो क्रीम जो है ना ऑटोमेटिक इस वाली मशीन पे पंद्रह से बीस मिनट लगते ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन इसे इसे फोर्टी मिनट्स हो गए थे। और ये देखिए पूरे पैकेट्स हैं, ये गुड रिच की रोज़ गोल्ड है, इसकी फ़ोटो मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट में भी दे दूँगी, या फिर आप मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम में डीएम करना, मैं आपको इसकी फ़ोटो दे दूँगी। ये क्रीम कभी भी मत ख़रीदना आप फ्रेंड्स, कभी भी मत ख़रीदना, जितना भी Urgent Order हो, आप जो क्रीम यूज़ करते हो ना वही ख़रीदो। अगर आपको नया प्रोडक्ट यूज़ करना है ना कि मार्केट में कोई आया है, अगर आपको कोई सजेस्ट कर रहा है तो आप जो है एकदम एक ही पैकेट ख़रीदो ताकि आप यूज़ करके देख सको। लेकिन मैं बेवकूफ़ बन गई जो ऐसे सारे यूज़ कर लिए और मतलब खुद से मतलब मैं इतने सारे ख़रीद के लेके आ गई। फिर मेरे पापा गए फटाफट शॉप में और विद इन आधे घंटे में वो इतनी स्पीड से गए कि आधे घंटे में वो पूरे जितने नौ पैकेट्स थे, दस पैकेट्स थे, सॉरी दस पूरे के दस, एक उन्होंने फिर एक्स्ट्रा हमें दे दिया पैकेट। तो पूरे के पूरे पैकेट्स जो थे दस वाले पूरे वो लेके आए, जो मैं यूज़ करती हूँ ट्रॉपिकल, वो आए आधे घंटे में। आधे घंटे में आने के बाद फिर से मैंने जो है इसे विप्ड किया और आप ट्रस्ट नहीं करोगे पंद्रह मिनट में मेरी क्रीम विप्ड हो गई। और उसके बाद ये जो क्रीम है ना ये मैं लगा रही हूँ, यानी कि जो तीन लेयर मैं लगा चुकी थी ना वो तीनों लेयर को मैंने फ्रिज में रख दिया था ताकि सेट हो जाए। वो अच्छे से सेट हो गई और जब तक क्रीम मेरी विप्ड हो रही थी ना तो मैंने क्या किया, इस वाली क्रीम को फिर जाके लगाया और उसके बाद आइसिंग स्टार्ट की। तो मेरी ना सांस में सांस आई क्योंकि साढ़े छः सात सात बजे तक मुझे ऐसे ऑर्डर देना था, साढ़े सात साढ़े सात से तो हमारी कोशिश रहती है ना कि हम पहले बेक करके सारा रेडी करके रखें ताकि इंस्टेंट हमें देना ना पड़े, केक को भी थोड़ा सा टाइम मिले रेस्ट होने के लिए। बड़ा केक है, काफ़ी दूर जाने वाला था, twenty five thirty thirty kilometre का रास्ता था जहाँ पे जाना था केक, तो ये भी टेंशन थी। तो इसलिए जो था पूरा केक मुझे असेंबल करना था और यहाँ पे पूरी हमने लेयरिंग कर ली और उसके बाद मुझे ना बहुत रिलीफ हुई कि चलो अब जाके मेरी क्रीम स्टेबल हो गई। लेकिन ना कभी भी मैं अगर नया प्रोडक्ट ख़रीदूँगी तो कभी भी मैं इतने सारे नहीं ख़रीदूँगी। जैसा कि मैंने आपको दिखाया अपनी आइस बॉक्स की पूरी सीन कि मैंने पूरे दस पैकेट्स ख़रीदे थे, तो जो मैंने सारे रिटर्न करके पूरे ट्रॉपिकल मंगा लिए। एक बार ऐसे ही मेरे साथ और हुआ कि मैंने रसमलाई का जो आपको दिखाया था कि बहुत स्वीट है वो मैं यूज़ नहीं करती हूँ, उसे मैंने अभी तक सिर्फ दो बार यूज़ किया है, वो भी अभी थोड़ा चिल्ड हो गया तो उसे भी मैं हटा दूँगी क्योंकि वो वेस्ट है। और कभी भी अगर आप प्रोडक्ट लेते हो ना तो एकदम छोटा लो या फिर एक लो क्वांटिटी के हिसाब से, ताकि पहले आप ट्राई करके देखो कि वो कैसा है कैसा नहीं। तो जैसे हम यहाँ पे हमने लेयरिंग की, जो इसके टॉप वाली सरफेस हमने रखनी थी ना, उसे भी सेम तरीके से हम लेयरिंग करेंगे। लेयरिंग करने के बाद जो है ऐसे ही हम पूरी आइसिंग करेंगे केक की, जैसे हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो अच्छे से पूरी आइसिंग करूँगी और मेरे पास एकदम टाइम नहीं था और ये शाम का शूट था, मुझे वही छः बज गए थे सारी चीज़ें करते, छः साढ़े छः बजे तक मैंने पूरी आइसिंग करके इसे कंप्लीट करना था ताकि सात बजे तक मेरा केक कंप्लीट हो जाए। और आधा घंटा तो केक को रेस्ट होने में चाहिए। क्लाइंट ने मुझे साढ़े सात का और उनकी खुद की रिसेप्शन पार्टी है तो ऑब्वियस सी बात है, मुझे पता था कि वो पौने आठ, आठ बजे, आठ बजे तक आएंगे, पर मेरा था कि केक अच्छे से सेट हो जाए। तो जैसे मैं यहाँ पे सेम चीज़ कर रही हूँ लेयर बाय लेयर और पूरी आइसिंग, वैसे हम जो ऊपर वाली लेयर है उसे भी करेंगे। ये चीज़ ना मैंने आप सबके साथ Experience इसलिए किया है कि ताकि आप भी अगर कोई भी प्रोडक्ट लेते हो, जैसे मैंने सारी चीज़ें आप सबके साथ शेयर की, तो कभी भी ना आपको दोबारा जाना पड़े कोई बात नहीं, लेकिन कभी भी ये चीज़ मत सोचना कि दोबारा जाना पड़ेगा तो हम एक ही बार में सारी चीज़ें परचेस कर लें, क्योंकि मैंने यही चीज़ सोची थी कि मैं दोबारा फिर शॉप में जाऊंगी, अगर इसकी क्वालिटी अच्छी हुई क्रीम की तो इससे अच्छा मैं एक ही बार पूरा ख़रीद लेती हूँ जैसे मैं हमेशा ख़रीदती हूँ। तो मुझसे ये गलती हो गई, आप कभी भी मत करना, क्योंकि क्रीम अगर आप देख रहे हो ना फोर्टी मिनट्स तक भी विप्ड करने के बाद ये बुरे हाल थे क्रीम के कि क्रीम नहीं लग रही थी। मैंने बहुत कोशिश की दो तीन लेयर्स तक, पर दो तीन लेयर्स भी स्लिप हो रही थी। तो अच्छे से मैंने उसे सेट किया और दो मैंने छोटे छोटे प्लास्टिक के डावल उसी में लगा दिए। उसके बाद फिर से बड़ा हम लगाएंगे, तो इसे एकदम अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे। और कहीं अगर कोई भी केक ब्रेड दिखेगी हमें तो उसे भी हम हाइड कर लेंगे जब डेकोरेशन करेंगे। लेकिन अभी तक कि क्रीम को हमें एकदम अच्छे से लगाना और फ्रिज में रखना है इसे ठंडा होने के लिए। टाइम बहुत कम था और कभी भी अगर ये छोटा केक होता तो मुझे इतनी प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि बड़ा केक है और साढ़े तीन किलो का केक है तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। और बड़े केक हम होम बेकर्स तो सोचते हैं कि हमें बड़े केक के ऑर्डर्स आए तो हम मना ना करें, क्योंकि ज़्यादा बजट हमें मिलता है केक को डेकोरेट करने का। अगर छोटा केक होता फोर हंड्रेड फाइव हंड्रेड का तो मैं फिर भी सोचती, लेकिन चलो बड़ा केक था तो मुझे भी था कि बड़ा केक है तो मुझे अच्छा इसका जो प्राइस है वो मिलेगा, तो चलो मैं मना भी नहीं करती हूँ। और आज मेरा कोई ऑर्डर भी नहीं है और अगर मुझे Urgent Order आ रहा है और मेरे पास सारी चीज़ें अवेलेबल है तो क्यों ना मैं ऑर्डर ले लूँ, और मेरे पास टाइम है उतना कि मैं आराम से इसे बना के डेकोरेट कर सकती हूँ। पर मुझे नहीं पता था कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम होगी, और ये प्रॉब्लम होने के बाद अगर आपके हाथ में फिर भी तीन से चार घंटे रहते हैं ना तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। फिर आपको लगता है कि हमें और ज़्यादा टाइम मिले, क्योंकि फिर सेम लोकेशन पे जाके फिर से प्रोडक्ट चेंज करना तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती। तो आप सब देख रहे हो कि मैंने कोई भी केक बोर्ड नहीं रखा है सेकंड वाली लेयर को आइसिंग करने के लिए। मैं टर्न टेबल से इस तरीके से उठा रही हूँ और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आप सबको पता है कि मैं शुगर सिरप इस्तेमाल नहीं करती हूँ जल्दी, तो इसे हम इस तरीके से शिफ्ट कर देंगे ऊपर वाली लेयर पे। जब मुझे इसे शिफ्ट करना था ना, केक इतना ज़्यादा सॉफ्ट था, मुझे बहुत डर लग रहा था कि कहीं ये गिर ना जाए, क्योंकि ये भी वेटेड था। पर फाइनली इसे मैंने इस तरीके से शिफ्ट कर दिया। पहले मैंने सोचा प्लास्टिक डावल के साथ ऐसे इसे इंसर्ट करके केक पे इसे शिफ्ट करती हूँ, बट नहीं हुआ। फिर उसके ऊपर जो है यहाँ पे हम प्लास्टिक डावल लगाएंगे ताकि केक हमारा अच्छे से सिक्योर हो जाए। पहले भी मैंने यहाँ पे प्लास्टिक डावल लगा लिया था जो हमारी बॉटम वाली लेयर है, ताकि वो भी सिक्योर है। तो सिक्योरिटी तो भाई पूरी रखनी पड़ेगी जब हमसे कांड हुआ है ऐसा तो। और साथ में ये जितने फ्लावर्स हैं ना, ये तो मैंने ख़रीद लिए थे तभी जब मुझे केक को ऑर्डर आया था सुबह। तो जब मैं मार्केट से रिटर्न जा रही थी तो उन्होंने केक उसी टाइम पे फाइनलाइज़ कर दिया था, मुझे व्हाट्सएप पे पिक्चर भेज के रेफरेंस। तो मैंने जाते हुए जो फ्लावर्स थे तब भी परचेस कर लिया और इसे एकदम अच्छे से वॉश कर लिया था। इसकी स्टीम्स को अच्छे से जो किचन टॉवल होता है या फिर नैपकिन होती है उसके साथ साफ़ कर लिया था ताकि इसे मैं लगा सकूँ। और आज वाले केक में एक चीज़ बहुत अच्छी हुई कि ये जो फ्लावर्स मैं लगा रही हूँ ना, same to same same flowers मुझे मिले जो पिक्चर में थे। तो ये फ्लावर्स का कलर भी बहुत अच्छा था और मुझे एकदम फ्रेश फ्लावर्स और ये फ्लावर्स जितनी क्वांटिटी में एकदम अच्छे से खिले हुए हैं ना, बस ऐसे ही हमें चाहिए था और मुझे सेम वैसे ही मिले, तो ये चीज़ अच्छी हुई। तो काफ़ी अच्छे से जो है हम पूरे केक्स को लग, केक के ऊपर जो भी हमारे फ्लावर्स हैं उसे हम लगा देंगे। और केक का जो प्राइस है वो तो मैं जब आपको ओवरऑल लुक दिखाऊंगी तब आपको डेफिनेटली दिखाऊंगी। बट फाइनली जो आउटकम था बहुत सेटिस्फाइड मुझे हुआ, लेकिन हालत ख़राब कर दी इस केक ने मेरी आज। तो ये हमारी पूरी लुक चेंज हो गई है। यहाँ पे स्प्रिंकल्स तो लगाने हमें, क्योंकि जो केक है हमारे पास उसके जो भी स्प्रिंकल्स जो पिक्चर में है सेम, ये केक पूरा सेम बना था जैसा क्लाइंट ने मुझे पिक्चर में दिखाया, सेम टू सेम वैसा बना विथ फ्लावर्स के साथ, सारी चीज़ों के साथ। तो यहाँ पे थोड़े से हम लेमन लीव्स जो है वो लगा रहे हैं, थोड़ी सी रिफ़्रेशमेंट के लिए और थोड़ी सी लुक के लिए, क्योंकि जो पिक्चर थी उसमें भी सेम थे तो मैंने सेम लगा लिए। मेरे पास भी घर पे प्लांट है तो मैंने उसी से तोड़ के अच्छे से वॉश करके फिर इसे यूज़ कर लिया। तो इस तरीके से लगाएंगे। स्प्रिंकल्स को भी अच्छे से रेंडमली हमें स्प्रिंकल करना है इस तरीके से। सारे के सारे जो भी स्प्रिंकल्स है वो सारे वाइट कलर के साथ है, जो वाइट कलर का पूरा केक है उसके हिसाब से हमें लगाते जाना है जैसे मैंने कहा। और जब ऐसा केक बनाना इस तरीके से सच में बहुत खुशी हुई। और इस केक को बना मैं रही थी पर टेंशन मेरे पेरेंट्स को हो रही थी, because मेरे पेरेंट्स जो हैं बहुत मेरी हेल्प करते हैं हर एक चीज़ में। अगर मुझे बल्क में ऑर्डर्स आते तो मेरे, मेरी मदर एंड मेरे फादर जो भी हैं बहुत मतलब मेरी हेल्प करते, तो मेरा जो काम होता है ना बहुत ईजी हो जाता है। जब मैंने ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को भी, ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को भी अपना एग्जीबिशन लगाया था केक्स का, तो मेरे पेरेंट्स ने मेरी बहुत हेल्प की थी। और अब कभी भी कुछ भी ऐसे अगर मुझे कोई प्रोडक्ट चाहिए होता है या फिर कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम होती है, जब मैं वायर वाला केक बनाती हूँ तो वायर बनानी होती है, बहुत सारी चीज़ें हो जाती तो मेरे पेरेंट्स बहुत हेल्प करते हैं। मेरे केक को पैक करने में, बहुत सारी चीज़ों में बहुत हेल्प करते हैं। तो इस केक से रिलेटेड मेरे पेरेंट्स का भी था कि बड़ा केक है, इमेज ख़राब नहीं होनी चाहिए कि एट द एंड मतलब केक ख़राब ना हो, तुम्हारी कुछ भी इमेज ख़राब ना हो, क्लाइंट बोले कि बड़ा केक ले भी लिया और ख़राब भी कर दिया, टाइम पे दे भी नहीं पाई, तो बहुत सारी चीज़ें थी। पर मेरे पापा ने फटाफट गए और आधे घंटे में सारी चीज़ें लेके आ गए, क्योंकि जहाँ से मैं मार्केट से लेती हूँ मेरे घर से फिफ्टीन किलोमीटर थोड़ा दूर पड़ जाता है, तो इसीलिए।
तो चलो ये सारी चीज़ें तो बन गई, पर फिर भी आप कभी भी ऐसी मतलब मैं बार बार कहती हूँ गलती मत करना जो मैंने की है। आ, कभी भी इस लालच में मत रहना कि हमें दोबारा जाना पड़ेगा। तो जो प्रोडक्ट आप यूज़ करते हो ना उसी को करना, और कभी भी नया प्रोडक्ट कुछ भी लेते हो ना उसकी हाफ से हाफ क्वांटिटी या फिर एक क्वांटिटी को ही यूज़ करके देखना। तो इस तरीके से पूरे के पूरे हमने अच्छे से लगा दिए स्प्रिंकल। तो ये है इसकी ओवरऑल लुक। और अच्छा सा हमने एक केक टॉपर भी लगा दिया कपल वाला जो हमें क्लाइंट ने बोला था। तो ये देखें ये हमने लगा दिया और पूरी लुक आपको दिखा रही हूँ। और आई होप कि आज वाला केक डिज़ाइन आप सबको फाइनल लुक पसंद आया होगा इतनी प्रॉब्लम स्ट्रगल के बाद। और इस केक का जो प्राइस था वो मैंने पूरा थ्री थाउजेंड लिया था। आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है आप ले सकते हो। बाकी कोशिश करूँगी जो आपके डाउट्स होते हैं वो भी पूछिए। और मैंने लास्ट जो भी आपका कमेंट था ना बड़ा, जो डाउट से रिलेटेड काफ़ी बड़ा सा कमेंट किया था, ताकि मैं चाहती थी कि आपने भी जो कमेंट किया है उसको मैंने पढ़ा और मेरा पढ़ के आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई है, मेरा भी फ़र्ज़ बनता था, तो इसलिए मैंने आपको जो रिप्लाई था उस तरीके से दिया। बाकी जैसे आप हमेशा प्यार और मोटिवेट मुझे करते हो ऐसे ही करो और अच्छी अच्छी विशेज़ भी दो कि इस तरीके से मैं आगे और अच्छे अच्छे केक डिज़ाइन बनाऊँ और मुझे ऑर्डर्स मिलें। Thanks for watching.